शिक्षा पर बोलने की अनुमति दी। नास्ति विद्या समो बंधु, नास्ति विद्या समः सहृतः, नास्ति विद्या समवित्तं, नास्ति विद्या समः सुखम। विद्या जैसा कोई बंधु नहीं, विद्या जैसा कोई मित्र नहीं, विद्या जैसा अन्य कोई धन नहीं, विद्या जैसा कोई सुख नहीं। जिसके पास विद्या है, जिसके पास सुख है, वही बलवान है, वही धनवान है। वह अपराजित होता है, उसका कभी पराजय नहीं होता। जिसके पास मां सरस्वती का वरदान होता है और जो विद्यावान होता है। और सभापति महोदय, मैं इस सभागृह में मौजूद सभी सदस्यों को, माननीय सदस्यों को धन्यवाद देना चाहूंगा। आज जिस प्रकार से यह चर्चा चल रही है, मैं बहस नहीं कहूंगा, यह बहस नहीं है, यह चर्चा है। और जिस राष्ट्र में शिक्षा को लेकर चर्चा होती हो, जिस राष्ट्र में शिक्षा को लेकर इस प्रकार से सभी एक समकक्ष के रूप में आगे बढ़ते हो, वह राष्ट्र अपराजय है, वह राष्ट्र एक दिन विश्वगुरु अवश्य बनेगा, इसमें कोई दो मत नहीं। इस बजट में तीन शब्दों के लिए बहुत महत्वपूर्ण अनुदान दिए गए हैं, प्रावधान किए गए हैं, चर्चा की गई। वह है शिक्षा, स्किलिंग, उद्यमिता और उसके साथ रोजगार। सभापति महोदय, मैं इस सभागृह में बैठकर सभी के भाषणों को सुन रहा था। कुछ लोगों ने हमें मनुवादी भी कहा अभी थोड़ी देर पहले, और कुछ लोगों ने कहा कि पुरातन भारत में इस प्रकार की विधाएं थी जिसमें कुछ जातियों को लोग जातियों को शिक्षा से वंचित रखा जाता था, महिलाओं को शिक्षा से वंचित रखा जाता था। उसके विषय में बहुत चर्चा हुई है। मैं बताना चाहता हूं, at the outset I want to define this word Bharat. Bharat का अर्थ क्या है? भा से रथ हो जो भूमि, वह भारत है। भा क्या होता है? भा मूल शब्द होता है प्रकाश का। भास्कर, जो प्रकाश देता है वो भास्कर है। भारती माने सरस्वती, जो ज्ञान देती है, जो शिक्षा देती है, जो विद्या देती है, वो सरस्वती, वो भारती है। जो भूमि खंड अनादिकाल से अनादिकाल तक ज्ञान और विद्या और शिक्षा से रत हो, वही भारत है। मैं आप सभी को आकर्षित करना चाहूंगा। बहुत फोटो दिखाए गए हैं इस गृह में, भगवान के भी तस्वीर दिखाए गए हैं। मैं बिना तस्वीर दिखाए एक ऐसा तस्वीर दिखाऊंगा जो तस्वीर आप सबके मन में बसता है। कल्प का अंत होता है, एक कल्प के अंत के हो पश्चात भगवान विष्णु, भगवान नारायण क्षीर सागर में सर्प के ऊपर विराजमान होते हैं, शेषनाग के ऊपर विराजमान होते हैं, पद पे उनकी लक्ष्मी होती है, आंख अधमूंदी सी होती है। नारायण के एक हाथ जो होता है उनके शीश पर होता है, एक हाथ नीचे होता है। नारायण is contemplating, भावी कल्प कैसा होगा उसके विषय में नारायण चिंता करते हैं, इनोवेटिव आइडियाज कैसा होगा, किस प्रकार से भावी कल्प का निर्माण होगा उसकी चिंता करते हैं। जैसे ही he conceptualizes how the Bhavi Kalpa would be from his Nabhi Padma, जिस पद्म के विषय में भी यहां बताया गया, उस पद्म पर बैठ करके भावी कल्प के जिनके पास स्किल होता है वो ब्रह्मा वो ब्रह्मा उपजते हैं। The Brahma is skilled to produce the next Brahmand, next universe. And you know who provides the resource? जब उनके पास इनोवेशन होता है तो वो महालक्ष्मी की तरफ देख के बोलते हैं, महालक्ष्मी मेरा डिमांड फॉर ग्रांट है, मेरा डिमांड फॉर ग्रांट है, आप मुझे ग्रांट कर दीजिए, आपके ग्रांट से ये ब्रह्मांड बनेगा। There is no gender in Vaikuntha. Vaikuntha में कोई नर नहीं, कोई नारायण नहीं, वही नारायण नारायणी है, वही शिव शिवी है, वही पार्वती है, वही शिव है। इसलिए ये धारणा गलत है कि नारी नर के पैरों के पास बैठी है। तात्पर्य है कि जहां आइडिया है, जहां इनोवेशन है, जहां विद्या है, जहां शिक्षा है, रिसोर्स के पास कोई अन्य उपाय नहीं है। रिसोर्स की अपनी बाहें अपने आप ही खुल जाती है, महालक्ष्मी तथास्तु कह ही देती है। बंधुगण, जहां तक भारत के विषय में कहा गया, अभी मेरे भाई नालंदा के विषय में बोल रहे थे। जब नालंदा को बख्तियार खिलजी ने आग लगाया था, तीन महीनों तक नालंदा जला था, तीन महीनों तक। वो ज्ञान का खजाना अभी भी अमिट है। मैं धन्यवाद दूंगा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को, जो आग तब जली थी वो आग आज बुझी है, वो आग आज बुझी है। भारत के आबादी के चालीस प्रतिशत बच्चे और युवा हैं, चालीस प्रतिशत बच्चे और युवा हैं। यह एक डेमोग्राफिक डिविडेंड भी है। This is the demographic dividend of India, but it's a big challenge as well. ये एक बहुत बड़ा चैलेंज भी है। शिक्षा, कौशल और रोजगार, जिस प्रकार से उसके लिए एक दशमलव चार आठ लाख करोड़ यह प्रस्तावित किया गया है इस बजट में, इस बजट में रखा गया है। I commend this government, I applaud this government, I applaud Narendra Modi ji and Dharmendra Pradhan ji, Nirmala Sitharaman ji for the work that they have been doing in this sector and the proposals that have been put forth in this budget. What is the most important reason?
Behind putting most of the effort on skilling, on entrepreneurship, on innovation, the most important reason is that India wants to go towards Vikasit Bharat. We want to create a talent basket. We want to be a skill hub. We want to be a solution provider to the whole globe. And that's the reason as to why such importance has been given to skilling, employment generation, as well as way forward. Flagship programs like Samagra Shiksha, P M Shri, P M Poshan, they have received increased allotment in this budget. And let me commend the government that this budget allocation for the financial year twenty twenty-four twenty-five of rupees seventy-three thousand four hundred ninety-eight crore is the highest ever for the Department of School Education and Literacy. Manya Sabhapati Mahoday, let me present to you a comparative data, a comparative chart, which would show as to what was the situation before Modi ji came to power and how the situation of education has changed thereafter. You would be astonished to learn that the total budget for school and higher education, that is the Ministry of Education for twenty thirteen twenty fourteen, was seventy-nine thousand four hundred fifty-one crores only, compared to one point two one lakh crore this budget year, this fiscal year. So the growth in the budget in the last ten years has been fifty-two point four percentage, a whooping fifty-two point four percentage. Similarly, in the school education, the growth in budget has been thirty-nine point five percentage, and higher education, the allotment has increased by, I repeat, seventy-eight percentage. I emphasize seventy-eight percentage increment in the allotment in higher education. Sir, today a lot has been talked about reservation. My good friend from this side and my friends from that side, they've exchanged arguments about reservation, आरक्षण। मुझे तो कहते हुए तकलीफ होती है, जो लोग आरक्षण के ऊपर इस प्रकार मगरमच्छ के आंसू बहाते हैं, वो लोग आज जवाब दे। कांग्रेस के दिग्गज नेता यहां मौजूद हैं, आप बताइए क्या ये सच नहीं है कि जो सेंट्रली फंडेड इंस्टीट्यूशंस हैं, जामिया मिलिया इस्लामिया और अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी, भारत का संविधान कहता है कि ये सेंट्रली फंडेड इंस्टीट्यूशंस के अंदर भी हमारे एस सी और हमारे एस टी बंधुओं के लिए आरक्षण का प्रावधान रहे।
मगर बड़े दुख के साथ मुझे कहना पड़ रहा है, दो हज़ार ग्यारह में जामिया मिलिया इस्लामिया से S C S T student का आरक्षण कांग्रेस पार्टी ने समाप्त कर दिया। और ठीक उसी प्रकार उन्नीस सौ इक्यावन में अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी से S C S T students का आरक्षण कांग्रेस पार्टी ने मुस्लिम तुष्टिकरण के कारण समाप्त कर दिया। इसके लिए कांग्रेस पार्टी को जवाब देना होगा। आज आज मैं सुन रहा था, यहां कोई पेपर लीक के विषय में कह रहा था। अरे अपने गिरेबान में झांक के देखो भैया, गिरेबान के अंदर पाप ही पाप भरा हुआ है और आप हमारी तरफ देख रहे हो। नीट के एग्जाम को लेकर सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट आया है कुछ दिनों पहले, और मैं कॉन्ग्रेचुलेशंस कहना चाहूंगा इस सरकार को, बिल्कुल सही तरीके से जो धर्मेंद्र प्रधान जी ने उस दिन यहां पर आप लोग चिल्ला रहे थे, धर्मेंद्र प्रधान जी ने जो कहा था, इंतजार करिए, we will come out clean on NEET examination. The highest court of this country has buried us, the highest court of this country has given its verdict. But let me read out आपके पाप के चिट्ठे, आप मतलब ये दिल्ली वाले आप नहीं, आपके पाप के चिट्ठे मतलब आपके। दो हज़ार छह में कहां कहां ये सब लीक हुए थे देखिए। दो हज़ार छह में C B S E class twelve accountancy paper leak, दो हज़ार सात अखिल भारतीय इंजीनियरिंग प्रवेश पत्र परीक्षा पेपर लीक ए आई ई ई, दो हज़ार आठ में P M T pre medical paper leak, दो हज़ार बारह में All India Institute of Medical Science परीक्षा पेपर लीक, दो हज़ार चौदह में सी बी एस ई कक्षा दस और कक्षा बारह की पेपर लीक, दो हज़ार तेरह में Maharashtra S S C exam paper leak, दो हज़ार सोलह में कर्नाटका पी यू सी परीक्षा पेपर लीक, सिद्धरामैया की सरकार थी। दो हज़ार तेरह में Rajasthan university paper leak, Ashok Gehlot ji की सरकार थी। दो हज़ार ग्यारह में हरियाणा बोर्ड परीक्षा पेपर लीक, भूपेंद्र सिंह हुड्डा जी की सरकार थी। दो हज़ार तेरह में राजस्थान लोक सेवा आयोग R P S C paper leak, आपकी सरकार थी। आप जरा सोच के देखिए, आप जरा सोच के देखिए, आपके गिरेबान के अंदर किस प्रकार से पेपर लीक भरा हुआ है। मुझे बड़े गर्व के साथ आज कहना पड़ रहा है कि इस सरकार ने पेपर लीक को रोकने के लिए पांच फरवरी को एक ऐसा बिल रखा है जिस बिल का नाम है the Public Examinations Prevention of Unfair Means Bill twenty twenty four, जिसमें दस साल के जेल का प्रावधान है और एक करोड़ रुपए तक का फाइन रखा गया है।
सभापति महोदय, कष्ट के साथ कहना पड़ रहा है, चौंतीस वर्ष बीत गए, यहां युवक सांसद बैठे, बड़ा सम्मान करता हूं मैं, युवा सांसद है यहां के कितने युवा सांसद है देखिए, इनसे पूछिए, इनसे पूछिए आप N E P national education policy को आने में चौंतीस वर्ष क्यों लगे। गर्व के साथ कहूंगा, दो हज़ार चौदह में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, भारतीय जनता पार्टी ने अपने मैनिफेस्टो में सीना ठोक करके कहा था, हम सरकार में आएंगे, नई शिक्षा नीति लाएंगे, और हमने वो करके दिखाया है। ये मोदी की गारंटी है, नई शिक्षा नीति। और अमूलचूल परिवर्तन है नई शिक्षा नीति में। मदर टंग, मदर मातृभाषा के लिए सम्मान है, एक कॉम्प्रिहेंसिव होलिस्टिक अप्रोच है पूरी शिक्षा के प्रति। आप सोच के देखिए, इस देश में जो आज चिल्ला रहे हैं उस तरफ बैठ करके, चौंतीस वर्षों तक ये मौन थे, चौंतीस वर्षों तक इन्होंने आवाज नहीं उठाई। शिक्षा में परिवर्तन होना चाहिए, इस विषय में इनकी धारणा नहीं बनी। एक नरेंद्र मोदी को आना पड़ा एन ई पी को लाने के लिए। अध्यक्ष जी, मैं जानता हूं समय की एक सीमा होती है, इसलिए मैं अपने अंतिम पक्ष में कुछ कंपैरेटिव डाटा रखूंगा। स्टेटस ऑफ एजुकेशनल इंडिकेटर्स, बहुत लोगों ने कहा कि आप लोगों ने क्या कर दिया। मुझे लगता है कि सबसे बढ़िया होता है स्टेटिस्टिक्स रखा जाए। आप अगर यहां आंकड़े रख देंगे, आंकड़े को कोई झुठला नहीं सकता है। तो आज मेरे हाथ में वो आंकड़े हैं जिनको कोई झुठला नहीं सकता है। ये आंकड़े क्या कहते हैं? Gross enrolment ratio at primary level तीन दशमलव तीन एक प्रतिशत बढ़ोतरी हुई है नरेंद्र मोदी जी के आने के पश्चात। Gross enrolment ratio at upper primary level चार परसेंटेज की बढ़ोतरी हुई है नरेंद्र मोदी जी के आने के पश्चात। प्यूपिल टीचर रेशियो, आज कोई मेरे साथी कह रहे थे टीचर की संख्या कम हो गई है, बंधुगण सुन लीजिए, प्यूपिल टीचर रेशियो जो पी टी आर होता है उसमें नौ प्रतिशत की बढ़ोतरी हुई है नरेंद्र मोदी जी के आने के बाद, नौ प्रतिशत की बढ़ोतरी हुई है। ठीक उसी प्रकार मुझे तो तकलीफ लगती है, मुझे तकलीफ होती है सोच करके स्कूल में इलेक्ट्रिसिटी नहीं थे। आंकड़े कहते हैं छत्तीस परसेंटेज इंक्रीज हुआ है नरेंद्र मोदी प्रधानमंत्री बनने के पश्चात। We have thirty-six percentage increment in electrification of schools. अंधकार में बच्चे पढ़ रहे थे, अंधकार से उजाले की तरफ लेने का काम नरेंद्र मोदी जी ने किया है। ये छोटा विषय नहीं है। हैंड वॉश फैसिलिटी, मिड डे मील का प्रोग्राम होता है, हाथ धोना अनिवार्य होता है, हाथ ना धोएं तो बीमारी होगी। आपको जान के आश्चर्य होगा, यह जो आंकड़ा मैं भी कहने वाला हूं, इक्यावन percentage increment in hand wash facility in school after Modi ji became the Prime Minister of India. Modi ji के प्रधानमंत्री बनने के बाद इक्यावन प्रतिशत इजाफा हुआ है उन स्कूलों में जहां हैंड वॉश फैसिलिटी मिली है। और मैं बहुत संवेदना के साथ, और मैं चाहूंगा कि कोई इसमें चिल्ला चोट भी नहीं होनी चाहिए, क्योंकि मैं दिव्यांग बच्चों की बात करने वाला हूं। चिल्ड्रन विद स्पेशल नीड्स, जब वो स्कूल जाते थे तो इनके लिए रैंप्स नहीं थी। मोदी जी ने इसके लिए स्पेशल बैठक ली, इसके लिए एक अलग रूप से बैठक हुई है, और उस बैठक का परिणाम रहा, उसका नतीजा रहा कि आज चौदह प्रतिशत से अधिक इजाफा हुआ है उन स्कूलों का जिसमें स्पेशली एबल्ड बच्चों के लिए रैंप्स है, फैसिलिटी है कि वो बच्चे आराम से जाके शिक्षा ग्रहण कर सके।
राहुल बाबा
केवल इतना ही नहीं है, यहां बहुत सारी बातें हुई हैं आरक्षण को लेकर, उसके विषय में मैंने बताया, मेरे भाई भी वहां बैठे हैं जो इस विषय को लेकर चिंतित भी रहते हैं, होना भी चाहिए, बिल्कुल होना चाहिए। मैं आपके लिए बता दूं sir, gross enrolment ratio for S C, अनुसूचित जाति का जो एनरोलमेंट रेशियो होता है, ग्रॉस एनरोलमेंट रेशियो, वो सत्रह पॉइंट एक परसेंटेज था दो हज़ार तेरह चौदह में, बढ़कर तेईस दशमलव एक प्रतिशत हुआ है इक्कीस बाईस में, जो कि पैंतीस प्रतिशत से अधिक का इजाफा है। धन्यवाद, आपने ताली इस पे मारी है। ये this is bipartisanship, this is what we are standing for, for the betterment of the country. Gross enrollment ratio for S T increased by, just imagine, sixty-seven point two percentage. S T बच्चों की संख्या बढ़ के उनकी एनरोलमेंट आज सड़सठ पॉइंट दो परसेंटेज हुई है। क्यों ना हो, किस आदिवासी ने इस देश में कभी सोचा था कि हम में से एक एक बहन राष्ट्रपति बन जाएगी? ये हमारे लिए भाषण देने के लिए एक पॉइंट हो सकता है साहब, मगर अध्यक्ष महोदय जरा सोच के देखिए, किसी गांव के पेड़ के नीचे बैठी एक आदिवासी महिला सोच रही होगी कि अरे मेरी बहन, मेरी बहन हिंदुस्तान की प्रथम नागरिक है। ये हम जैसे लोग समझ नहीं पाएंगे जो आज यहां बैठे हुए हैं, मगर एक गरीब, एक आदिवासी से पूछिए उसको क्या मिला है, और सड़सठ पॉइंट दो परसेंटेज इंक्रीमेंट। और अंत में अंत में जो हायर एजुकेशन जो हायर एजुकेशन लर्निंग सेंटर्स है, आई I Ts की संख्या छह आई I Ts, सात नए आई I am, सोलह आई आई I Ts, triple I Ts, दो नए आई I S E R, एक नए, ये नहीं चाहिए। ये छह नए आई I T बन गए तो क्यों नाराज? अध्यक्ष महोदय, छह नए आई I T बने हैं, क्यों नाराज हैं? मैं जानता हूं अब मेरा समय, आप बोलेंगे कि घंटी बजे इससे पहले मैं अपने क्षेत्र महाप्रभु जगन्नाथ जी के शरण में जाकर एक डिमांड फॉर ग्रांट, मेरा भी ये मेरा भी डिमांड फॉर ग्रांट है, मैं उसे भी रख देता हूं।
Kindly conclude. आप एक मिनट में।
बह, बहन और भाई मेरे, ये महाप्रभु जगन्नाथ जी के क्षेत्र का है, सुन लीजिए, सुन लीजिए, सुन लीजिए।
सम, सम, Sambit Patra ji, kindly address the chair. Kindly address the chair and you have one minute here.
आप सभी अध्यक्ष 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 महोदय, महाप्रभु जगन्नाथ जी की भूमि पुण्य भूमि है, पुरुषोत्तम क्षेत्र है। अभी थोड़ी देर पहले हमारे सदस्य प्रताप सारंगी जी ने बिल्कुल सही कहा, वहां उड़ीसा के गांधी कहा जिनको हम कहते हैं, जिनको हम महात्मा गांधी कहते हैं, उड़ीसा के पंडित गोपबंधु दास जी, गोपबंधु दास जी, उनको महापंडित गोपबंधु दास कहा जाता है। उन्होंने बकुड़ बन, सत्यवादी करके क्षेत्र है पुरी में, सत्यवादी में बकुड़ बन उन्नीस सौ नौ में स्थापित किया था। जैसे रविंद्रनाथ टैगोर जी ने शांति निकेतन स्थापित किया था, ठीक उसी प्रकार बकुड़ बन स्थापित किया था। वन में शिक्षा दी जाती थी और वह अपने आप में एक बहुत बड़ा विधा था। मैं आपसे निवेदन करता हूं कि जब भारत आजाद हुआ, वहां एक हाई स्कूल खुला, बाद में वहां राज्य सरकार ने एक यूनिवर्सिटी उड़िया भाषा के लिए खोला। मैं आपके माध्यम से इस सदन से और सरकार से भी निवेदन करता हूं कि वहां एक उच्च कोटि का शांति निकेतन जिस प्रकार बनाया गया है, सेंट्रली फंडेड यूनिवर्सिटी बने, जहां उत्कल प्रदेश उड़ीसा की बहुत सारी जो विधाएं हैं, संस्कृति है, कला है, जगन्नाथ जी की परंपरा है, उसकी शिक्षा दी जाए ताकि हम सब उससे उपकृत हो। इतना ही कह के मैं आपका धन्यवाद करता हूं। जय जगन्नाथ।
अगर आप ये वीडियो यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल।
समो बंधु नास्ति विद्या समः सहृतः, नास्ति विद्या समः वित्तं, नास्ति विद्या समः सुखम। विद्या जैसा कोई बंधु नहीं, विद्या जैसा कोई मित्र नहीं, विद्या जैसा अन्य कोई धन नहीं, विद्या जैसा कोई सुख नहीं। जिसके पास विद्या है, जिसके पास सुख है, वही बलवान है, वही धनवान है। वह अपराजित होता है, उसका कभी पराजय नहीं होता जिसके पास मां सरस्वती का वरदान होता है और जो विद्यावान होता है। और सभापति महोदय, मैं इस सभागृह में मौजूद सभी सदस्यों को, माननीय सदस्यों को धन्यवाद देना चाहूंगा। आज जिस प्रकार से यह चर्चा चल रही है, मैं बहस नहीं कहूंगा, यह बहस नहीं है, यह चर्चा है। और जिस राष्ट्र में शिक्षा को लेकर चर्चा होती हो, जिस राष्ट्र में शिक्षा को लेकर इस प्रकार से सभी एक समकक्ष के रूप में आगे बढ़ते हो, वह राष्ट्र अपराजय है, वह राष्ट्र एक दिन विश्वगुरु अवश्य बनेगा, इसमें कोई दो मत नहीं। इस बजट में तीन शब्दों के लिए बहुत महत्वपूर्ण अनुदान दिए गए हैं, प्रावधान किए गए हैं, चर्चा की गई। वह है शिक्षा, स्किलिंग, उद्यमिता और उसके साथ रोजगार। सभापति महोदय, मैं इस सभागृह में बैठकर सभी के भाषणों को सुन रहा था। कुछ लोगों ने हमें मनुवादी भी कहा अभी थोड़ी देर पहले, और कुछ लोगों ने कहा कि पुरातन भारत में इस प्रकार की विधाएं थी जिसमें कुछ जातियों को लोग जातियों को शिक्षा से वंचित रखा जाता था, महिलाओं को शिक्षा से वंचित रखा जाता था। उसके विषय में बहुत चर्चा हुई है। मैं बताना चाहता हूं, at the outset I want to define this word Bharat. Bharat का अर्थ क्या है? भा से रथ हो जो भूमि, वह भारत है। भा क्या होता है? भा मूल शब्द होता है प्रकाश का। भास्कर, जो प्रकाश देता है वो भास्कर है। भारती माने सरस्वती, जो ज्ञान देती है, जो शिक्षा देती है, जो विद्या देती है, वो सरस्वती, वो भारती है। जो भूमि खंड अनादिकाल से अनादिकाल तक ज्ञान और विद्या और शिक्षा से रत हो, वही भारत है। मैं आप सभी को आकर्षित करना चाहूंगा। बहुत फोटो दिखाए गए हैं इस गृह में, भगवान के भी तस्वीर दिखाए गए हैं। मैं बिना तस्वीर दिखाए एक ऐसा तस्वीर दिखाऊंगा जो तस्वीर आप सबके मन में बसता है। कल्प का अंत होता है, एक कल्प के अंत के हो पश्चात भगवान विष्णु, भगवान नारायण क्षीर सागर में सर्प के ऊपर विराजमान होते हैं, शेषनाग के ऊपर विराजमान होते हैं। पद पे उनकी लक्ष्मी होती है, आंख अधमूंदी सी होती है। नारायण के एक हाथ जो होता है उनके शीश पर होता है, एक हाथ नीचे होता है। Narayan is contemplating भावी कल्प कैसा होगा उसके विषय में नारायण चिंता करते हैं। इनोवेटिव आइडियाज कैसा होगा, किस प्रकार से भावी कल्प का निर्माण होगा, उसकी चिंता करते हैं। जैसे ही he conceptualizes how the Bhavi Kalpa would be from his Nabhi Padma, जिस पद्म के विषय में भी यहां बताया गया, उस पद्म पर बैठ करके भावी कल्प के जिनके पास स्किल होता है वो ब्रह्मा वो ब्रह्मा उपजते हैं। The Brahma is skilled to produce the next Brahmand, next universe. And you know who provides the resource? जब उनके पास इनोवेशन होता है तो वो महालक्ष्मी की तरफ देख के बोलते हैं, महालक्ष्मी मेरा डिमांड फॉर ग्रांट है, मेरा डिमांड फॉर ग्रांट है, आप मुझे ग्रांट कर दीजिए, आपके ग्रांट से ये ब्रह्मांड बनेगा। There is no gender in Vaikuntha. Vaikuntha में कोई नर नहीं, कोई नारायण नहीं, वही नारायण नारायणी है, वही शिव शिवी है, वही पार्वती है, वही शिव है। इसलिए ये धारणा गलत है कि नारी नर के पैरों के पास बैठी है। तात्पर्य है कि जहां आइडिया है, जहां इनोवेशन है, जहां विद्या है, जहां शिक्षा है, रिसोर्स के पास कोई अन्य उपाय नहीं है। रिसोर्स की अपनी बाहें अपने आप ही खुल जाती है, महालक्ष्मी तथास्तु कह ही देती है। बंधुगण, जहां तक भारत के विषय में कहा गया, अभी मेरे भाई नालंदा के विषय में बोल रहे थे। जब नालंदा को बख्तियार खिलजी ने आग लगाया था, तीन महीनों तक नालंदा जला था, तीन महीनों तक। वो ज्ञान का खजाना अभी भी अमिट है। मैं धन्यवाद दूंगा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को, जो आग तब जली थी वो आग आज बुझी है, वो आग आज बुझी है। भारत के आबादी के चालीस प्रतिशत बच्चे और युवा हैं, चालीस प्रतिशत बच्चे और युवा हैं। यह एक डेमोग्राफिक डिविडेंड भी है। This is the demographic dividend of India, but it's a big challenge as well. ये एक बहुत बड़ा चैलेंज भी है। शिक्षा, कौशल और रोजगार, जिस प्रकार से उसके लिए एक दशमलव चार आठ लाख करोड़ यह प्रस्तावित किया गया है इस बजट में, इस बजट में रखा गया है। I commend this government, I applaud this government, I applaud Narendra Modi ji and Dharmendra Pradhan ji, Nirmala Sitharaman ji for the work that they have been doing in this sector and the proposals that have been put forth in this budget. What is the most important reason?
Behind putting most of the effort on skilling, on entrepreneurship, on innovation, the most important reason is that India wants to go towards Vikasit Bharat. We want to create a talent basket. We want to be a skill hub. We want to be a solution provider to the whole globe. And that's the reason as to why such importance has been given to skilling, employment generation, as well as way forward. Flagship programs like Samagra Shiksha, P M Shri, P M Poshan, they have received increased allotment in this budget. And let me commend the government that this budget allocation for the financial year twenty twenty-four twenty-five of rupees seventy-three thousand four hundred ninety-eight crore is the highest ever for the Department of School Education and Literacy. Manya Sabhapati Mahoday, let me present to you a comparative data, a comparative chart, which would show as to what was the situation before Modi ji came to power and how the situation of education has changed thereafter. You would be astonished to learn that the total budget for school and higher education, that is the Ministry of Education for twenty thirteen twenty fourteen, was seventy-nine thousand four hundred fifty-one crores only, compared to one point two one lakh crore this budget year, this fiscal year. So the growth in the budget in the last ten years has been fifty-two point four percentage, a whooping fifty-two point four percentage. Similarly, in the school education, the growth in budget has been thirty-nine point five percentage, and higher education, the allotment has increased by, I repeat, seventy-eight percentage. I emphasize seventy-eight percentage increment in the allotment in higher education. Sir, today a lot has been talked about reservation. My good friend from this side and my friends from that side, they've exchanged arguments about reservation, आरक्षण। मुझे तो कहते हुए तकलीफ होती है, जो लोग आरक्षण के ऊपर इस प्रकार मगरमच्छ के आंसू बहाते हैं, वो लोग आज जवाब दे। कांग्रेस के दिग्गज नेता यहां मौजूद हैं, आप बताइए क्या ये सच नहीं है कि जो सेंट्रली फंडेड इंस्टीट्यूशंस हैं, जामिया मिलिया इस्लामिया और अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी, भारत का संविधान कहता है कि ये सेंट्रली फंडेड इंस्टीट्यूशंस के अंदर भी हमारे एस सी और हमारे एस टी बंधुओं के लिए आरक्षण का प्रावधान रहे।
मगर बड़े दुख के साथ मुझे कहना पड़ रहा है, दो हज़ार ग्यारह में जामिया मिलिया इस्लामिया से S C S T student का आरक्षण कांग्रेस पार्टी ने समाप्त कर दिया। और ठीक उसी प्रकार उन्नीस सौ इक्यावन में अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी से S C S T students का आरक्षण कांग्रेस पार्टी ने मुस्लिम तुष्टिकरण के कारण समाप्त कर दिया। इसके लिए कांग्रेस पार्टी को जवाब देना होगा। आज आज मैं सुन रहा था, यहां कोई पेपर लीक के विषय में कह रहा था। अरे अपने गिरेबान में झांक के देखो भैया, गिरेबान के अंदर पाप ही पाप भरा हुआ है और आप हमारी तरफ देख रहे हो। नीट के एग्जाम को लेकर सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट आया है कुछ दिनों पहले, और मैं कॉन्ग्रेचुलेशंस कहना चाहूंगा इस सरकार को, बिल्कुल सही तरीके से जो धर्मेंद्र प्रधान जी ने उस दिन यहां पर आप लोग चिल्ला रहे थे, धर्मेंद्र प्रधान जी ने जो कहा था, इंतजार करिए, we will come out clean on NEET examination. The highest court of this country has buried us, the highest court of this country has given its verdict. But let me read out आपके पाप के चिट्ठे, आप मतलब ये दिल्ली वाले आप नहीं, आपके पाप के चिट्ठे मतलब आपके। दो हज़ार छह में कहां कहां ये सब लीक हुए थे देखिए। दो हज़ार छह में C B S E class twelve accountancy paper leak, दो हज़ार सात अखिल भारतीय इंजीनियरिंग प्रवेश पत्र परीक्षा पेपर लीक ए आई ई ई ई, दो हज़ार आठ में P M T pre medical paper leak, दो हज़ार बारह में All India Institute of Medical Science परीक्षा पेपर लीक, दो हज़ार चौदह में सी बी एस ई कक्षा दस और कक्षा बारह की पेपर लीक, दो हज़ार तेरह में महाराष्ट्र एस एस सी एग्जाम paper leak, दो हज़ार सोलह में कर्नाटका पी यू सी परीक्षा पेपर लीक, सिद्धरामैया की सरकार थी। दो हज़ार तेरह में Rajasthan university paper leak, Ashok Gehlot ji की सरकार थी। दो हज़ार ग्यारह में हरियाणा बोर्ड परीक्षा पेपर लीक, भूपेंद्र सिंह हुड्डा जी की सरकार थी। दो हज़ार तेरह में राजस्थान लोक सेवा आयोग आर पी एस सी paper leak, आपकी सरकार थी। आप जरा सोच के देखिए, आप जरा सोच के देखिए, आपके गिरेबान के अंदर किस प्रकार से पेपर लीक भरा हुआ है। मुझे बड़े गर्व के साथ आज कहना पड़ रहा है कि इस सरकार ने पेपर लीक को रोकने के लिए पांच फरवरी को एक ऐसा बिल रखा है जिस बिल का नाम है the Public Examinations Prevention of Unfair Means Bill twenty twenty four, जिसमें दस साल के जेल का प्रावधान है और एक करोड़ रुपए तक का फाइन रखा गया है।
सभापति महोदय, कष्ट के साथ कहना पड़ रहा है, चौंतीस वर्ष बीत गए, यहां युवक सांसद बैठे, बड़ा सम्मान करता हूं मैं, युवा सांसद है यहां के कितने युवा सांसद है देखिए, इनसे पूछिए, इनसे पूछिए आप N E P national education policy को आने में चौंतीस वर्ष क्यों लगे। गर्व के साथ कहूंगा, दो हज़ार चौदह में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, भारतीय जनता पार्टी ने अपने मैनिफेस्टो में सीना ठोक करके कहा था, हम सरकार में आएंगे, नई शिक्षा नीति लाएंगे, और हमने वो करके दिखाया है। ये मोदी की गारंटी है, नई शिक्षा नीति। और अमूलचूल परिवर्तन है नई शिक्षा नीति में। मदर टंग, मदर मातृभाषा के लिए सम्मान है, एक कॉम्प्रिहेंसिव होलिस्टिक अप्रोच है पूरी शिक्षा के प्रति। आप सोच के देखिए, इस देश में जो आज चिल्ला रहे हैं उस तरफ बैठ करके, चौंतीस वर्षों तक ये मौन थे, चौंतीस वर्षों तक इन्होंने आवाज नहीं उठाई। शिक्षा में परिवर्तन होना चाहिए, इस विषय में इनकी धारणा नहीं बनी। एक नरेंद्र मोदी को आना पड़ा एन ई पी को लाने के लिए। अध्यक्ष जी, मैं जानता हूं समय की एक सीमा होती है, इसलिए मैं अपने अंतिम पक्ष में कुछ कंपैरेटिव डाटा रखूंगा। स्टेटस ऑफ एजुकेशनल इंडिकेटर्स, बहुत लोगों ने कहा कि आप लोगों ने क्या कर दिया। मुझे लगता है कि सबसे बढ़िया होता है स्टेटिस्टिक्स रखा जाए। आप अगर यहां आंकड़े रख देंगे, आंकड़े को कोई झुठला नहीं सकता है। तो आज मेरे हाथ में वो आंकड़े हैं जिनको कोई झुठला नहीं सकता है। ये आंकड़े क्या कहते हैं? Gross enrolment ratio at primary level तीन दशमलव तीन एक प्रतिशत बढ़ोतरी हुई है नरेंद्र मोदी जी के आने के पश्चात। Gross enrolment ratio at upper primary level चार परसेंटेज की बढ़ोतरी हुई है नरेंद्र मोदी जी के आने के पश्चात। प्यूपिल टीचर रेशियो, आज कोई मेरे साथी कह रहे थे टीचर की संख्या कम हो गई है, बंधुगण सुन लीजिए, प्यूपिल टीचर रेशियो जो पी टी आर होता है उसमें नौ प्रतिशत की बढ़ोतरी हुई है नरेंद्र मोदी जी के आने के बाद, नौ प्रतिशत की बढ़ोतरी हुई है। ठीक उसी प्रकार मुझे तो तकलीफ लगती है, मुझे तकलीफ होती है सोच करके स्कूल में इलेक्ट्रिसिटी नहीं थे। आंकड़े कहते हैं छत्तीस परसेंटेज इंक्रीज हुआ है नरेंद्र मोदी प्रधानमंत्री बनने के पश्चात। We have thirty-six percentage increment in electrification of schools. अंधकार में बच्चे पढ़ रहे थे, अंधकार से उजाले की तरफ लेने का काम नरेंद्र मोदी जी ने किया है। ये छोटा विषय नहीं है।
Hand wash facility, mid day meal का प्रोग्राम होता है, हाथ धोना अनिवार्य होता है, हाथ ना धोएं तो बीमारी होगी। आपको जान के आश्चर्य होगा, यह जो आंकड़ा मैं भी कहने वाला हूं, इक्यावन percentage increment in hand wash facility in school after Modi ji became the Prime Minister of India. Modi ji के प्रधानमंत्री बनने के बाद इक्यावन प्रतिशत इजाफा हुआ है उन स्कूलों में जहां हैंड वॉश फैसिलिटी मिली है। और मैं बहुत संवेदना के साथ, और मैं चाहूंगा कि कोई इसमें चिल्ला चोट भी नहीं होनी चाहिए, क्योंकि मैं दिव्यांग बच्चों की बात करने वाला हूं। चिल्ड्रन विद स्पेशल नीड्स, जब वो स्कूल जाते थे तो इनके लिए रैंप्स नहीं थी। मोदी जी ने इसके लिए स्पेशल बैठक ली, इसके लिए एक अलग रूप से बैठक हुई है और उस बैठक का परिणाम रहा, उसका नतीजा रहा कि आज चौदह प्रतिशत से अधिक इजाफा हुआ है उन स्कूलों का जिसमें स्पेशली एबल्ड बच्चों के लिए रैंप्स है, फैसिलिटी है कि वो बच्चे आराम से जाके शिक्षा ग्रहण कर सके।
Rahul Baba को
केवल इतना ही नहीं है, यहां बहुत सारी बातें हुई हैं आरक्षण को लेकर, उसके विषय में मैंने बताया, मेरे भाई भी वहां बैठे हैं जो इस विषय को लेकर चिंतित भी रहते हैं, होना भी चाहिए, बिल्कुल होना चाहिए। मैं आपके लिए बता दूं sir, gross enrolment ratio for S C, अनुसूचित जाति का जो एनरोलमेंट रेशियो होता है, ग्रॉस एनरोलमेंट रेशियो, वो सत्रह पॉइंट एक परसेंटेज था दो हज़ार तेरह चौदह में, बढ़कर तेईस दशमलव एक प्रतिशत हुआ है इक्कीस बाईस में, जो कि पैंतीस प्रतिशत से अधिक का इजाफा है। धन्यवाद, आपने ताली इस पे मारी है। ये this is bipartisanship, this is what we are standing for, for the betterment of the country. Gross enrollment ratio for S T increased by, just imagine, sixty-seven point two percentage. S T बच्चों की संख्या बढ़ के उनकी एनरोलमेंट आज सड़सठ पॉइंट दो परसेंटेज हुई है। क्यों ना हो, किस आदिवासी ने इस देश में कभी सोचा था कि हम में से एक एक बहन राष्ट्रपति बन जाएगी? ये हमारे लिए भाषण देने के लिए एक पॉइंट हो सकता है साहब, मगर अध्यक्ष महोदय जरा सोच के देखिए, किसी गांव के पेड़ के नीचे बैठी एक आदिवासी महिला सोच रही होगी कि अरे मेरी बहन, मेरी बहन हिंदुस्तान की प्रथम नागरिक है। ये हम जैसे लोग समझ नहीं पाएंगे जो आज यहां बैठे हुए हैं, मगर एक गरीब, एक आदिवासी से पूछिए उसको क्या मिला है, और सड़सठ पॉइंट दो परसेंटेज इंक्रीमेंट। और अंत में अंत में जो हायर एजुकेशन जो हायर एजुकेशन लर्निंग सेंटर्स है, आई I Ts की संख्या छह आई I Ts, सात नए आई I am, सोलह आई आई I Ts, triple I Ts, दो नए आई I S E R, एक नए, ये नहीं चाहिए, ये छह नए आई I T बन गए तो क्यों नाराज?
चुप।
अध्यक्ष महोदय, छह नए आई I T बने हैं, क्यों नाराज है? मैं जानता हूं अब मेरा समय, आप बोलेंगे कि घंटी बजे इससे पहले मैं अपने क्षेत्र महाप्रभु जगन्नाथ जी के शरण में जाकर एक डिमांड फॉर ग्रांट, मेरा भी, ये मेरा भी डिमांड फॉर ग्रांट है, मैं उसे भी रख देता हूं।
Kindly conclude. आप एक मिनट में।
बह, बहन और भाई मेरे, ये महाप्रभु जगन्नाथ जी के क्षेत्र का है, सुन लीजिए, सुन लीजिए, सुन लीजिए।
सम सम Sambit Patra ji, kindly address the chair. Kindly address the chair and you have one minute here.
आप सभी अध्यक्ष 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 महोदय, महाप्रभु जगन्नाथ जी की भूमि पुण्य भूमि है, पुरुषोत्तम क्षेत्र है। अभी थोड़ी देर पहले हमारे सदस्य प्रताप सारंगी जी ने बिल्कुल सही कहा, वहां उड़ीसा के गांधी कहा जिनको हम कहते हैं, जिनको हम महात्मा गांधी कहते हैं, उड़ीसा के पंडित गोपबंधु दास जी, गोपबंधु दास जी, उनको महापंडित गोपबंधु दास कहा जाता है। उन्होंने बकुड़ बन, सत्यवादी करके क्षेत्र है पुरी में, सत्यवादी में बकुड़ बन उन्नीस सौ नौ में स्थापित किया था। जैसे रविंद्रनाथ टैगोर जी ने शांति निकेतन स्थापित किया था, ठीक उसी प्रकार बकुड़ बन स्थापित किया था। वन में शिक्षा दी जाती थी और वह अपने आप में एक बहुत बड़ा विधा था।